कुछ जगहें ऐसी भी हैं जहां अगर मैं अपनी खुद की बात करूं तो मैं भलेसा का रहने वाला हूं, तो भलेसा में बाल पदरी आपने नहीं, न, देखा भी होगा उसको कि बाल पदरी जो है अभी तक एक्सप्लोर नहीं हो पा रहा है। और भलेसा के कहारा वाले इलाके से ही अगर मैं बात, बात करूं तो बहुत सी जगहें ऐसी हैं जो अभी तक एक्सप्लोर नहीं हो पा रही। क्या आने वाले दिनों में ये सब चीज, ये सब जगहें भी एक्सप्लोर हो पाएंगी और ये भी टूरिज्म के मैप पे देखने को मिलेंगी?
देखो, आपके माध्यम से मैं कुछ बताना चाहूंगी, क्योंकि थोड़ा थोड़ा जैसे जैसे हम चीजों में घुसते हैं तो हमें नॉलेज भी होना शुरू हो जाती है। जैसे भलेसा, उसके साथ भुंजवा, देवी गोल, और देखिए दो डिस्ट्रिक्ट्स का एक अमेलगमेशन है, है ना, तो किश्तवाड़ और डोडा। तो किश्तवाड़ भी अपने आप में बहुत खूबसूरत है। अब हमारी कोशिश ये रहती है कि अगर हम किश्तवाड़ में कुछ कर रहे हैं तो डोडा की फुल पार्टिसिपेशन रहे, डोडा में कर रहे हैं तो किश्तवाड़ की फुल पार्टिसिपेशन रहे। और देवी गोल को पिछले दिनों वहां पे कुछ डेवलपमेंट्स की जरूरत थी, कितना खूबसूरत स्पॉट है वो, तो वहां की डेवलपमेंट करवाई। देवी गोल में इवेंट भी हुआ।
आप देख रहे हैं Straight Line और मैं हूं आमिर जफर। Jammu Kashmir की रीढ़ की हड्डी, रीढ़ की हड्डी अगर किसी को माना जाता है वो टूरिज्म है। टूरिज्म जो है, अगर पिछले हम दो हज़ार तेईस साल या बाईस साल की बात करें तो दो हज़ार बाईस में जम्मू संभाग के अंदर, जम्मू डिवीजन की अगर खास करके मैं बात करूं तो भद्रवाह डेवलपमेंट अथॉरिटी के अंडर लगभग साठ हजार के आसपास टूरिस्ट जो है वहां पे आए। उसके बाद अगर दो हज़ार तेईस की बात की जाए, दो हज़ार तेईस में करीबन करीबन चार लाख बहत्तर हजार जो है वो टूरिस्ट वहां पे आए और जिससे काफी ज्यादा डेवलपमेंट जो है देखने को मिली। अगर मैं डेवलपमेंट के अलावा भी बात करूं तो इकोनॉमी जो है, इकोनॉमी जनरेट टूरिज्म से ही होती है। आज की खास मुलाकात में हमारे साथ बात करने के लिए Joint Director Sunaina Mehta जी बात करने के लिए है। मैं इनसे जानने की कोशिश करता हूं कि आप जब से आए तो एक नई दाग बेन जो है आपने टूरिज्म के अंडर डाली है और फिलहाल वाइब्रेंट फेस्टिवल भी जो है लगभग मुझे लगता है कि दो या तीन दिन के आसपास ही अब भद्रवाह के अंदर देखने को मिलेगा। तो इस सब पे मेरे साथ बात करने के लिए सुनैना मेहता जी हैं, इनसे मैं बातचीत करता हूं और कब ये फेस्टिवल जो है वो शुरू होने वाला है और क्या क्या नई चीजें जो है इसमें देखने को मिलेंगी। मैम, सबसे पहले आपका बहुत बहुत स्वागत।
Thank you, thank you so much.
Ma'am, मुझे ये बताइए आप कि अगर हम भद्रवाह की बात करें, जैसे आप वैसे भी बहुत सारे फेस्टिवल्स जो हैं देखने को मिलते हैं, हर जगह आप शाना बशाना जो है देखी जाती है, मगर इस बार जो है नया क्या देखने को मिलेगा भद्रवाह के अंदर जो लोग जो है वहां की तरफ रुख करेंगे?
बिल्कुल, भद्रवाह वैसे ही बहुत खूबसूरत है, आपको पता ही है। और जम्मू रीजन की बात करें तो पत्नीटॉप सनासर तो खूबसूरत है ही है, उस उसी के थोड़े से फासले पे जब किसी को बुलडंडा में जो है वो स्नो देखने को भी मिल रही है, जैसे पत्नीटॉप में भी दिखती है, और वहां पे स्नो बेस्ड एक्टिविटीज देखने को मिलेंगी और उसके साथ साथ जो हमारा रिच कल्चर है वो देखने को मिलेगा, तो डेफिनेटली एक अलग ही नज़ारा होगा।
हम्म।
तो उसी का पूरा जो है एक, मैं कहूँगी एक समराइज करूँ तो that is vibrant Bhaderwah festival. तो वाइब्रेंट भदरवा फेस्टिवल कल शुरू हो रहा है 27 दिसंबर को, और कल जो है ये भदरवा फोर्ट में हमारी कल्चरल परफॉर्मेंसेस रहेंगी, हमारे लोकल फूड स्टॉल्स रहेंगे, लोकल हैंडीक्राफ्ट्स के स्टॉल्स रहेंगे, और जिन जिन लोगों ने कोई स्टार्टअप्स जो है इनिशिएट किए हुए हैं उनके इनिशिएटिव्स भी शोकेस किए जाएंगे।
हम्म।
और उसके बाद जो जई वैली, जई वैली बहुत खूबसूरत है और उसके साथ साथ ये टूरिस्ट की एक फर्स्ट चॉइस रहती है और बड़ी देर से टूरिस्ट आते ही हैं जई वैली में। वहाँ पर भी एक खूबसूरत कल्चरल इवेंट रहेगा, उसके साथ साथ ट्रेडिशनल स्पोर्ट्स रहेंगे हमारे, snow based activities, hot air balloon, then ATV rides, उसके अलावा बहुत सारी एक्टिविटीज जो है वो देखने को मिलेंगी।
मैं आपसे आपसे जानना चाहूंगा, जिस तरीके से जब भी टूरिस्ट आते हैं वहां पे उनके लिए इंतजामात किस तरीके के किए जाएंगे ताकि वो वहां उनको proper seating arrangement, heating arrangement वगैरह ये सब चीजें मिली ताकि वो वहां का रुख करें। फिलहाल उनसे ये बताइए आप कि आप किस तरीके की फैसिलिटीज वहां पे दे रहे हैं?
देखिए, कोई भी टूरिस्ट डेस्टिनेशन जो होती है उसकी जो प्रॉपर, मैं कहूँगी कि अगर टूरिस्ट को एक वंडरफुल एक्सपीरियंस देना है तो डेफिनेटली वहाँ के लोकल्स का बहुत रोल रहता है। और मैं मुबारकबाद देना चाहूँगी भदरवा के जो स्टेक होल्डर्स हैं टूरिज्म के, चाहे वो होटलियर्स की बात करें, चाहे वो ट्रैवल एजेंट्स की बात करें, एक बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस जो है वो देते हैं। और हॉस्पिटैलिटी में मैं कहूँगी इस टाइम द बेस्ट हॉस्पिटैलिटी वो देते हैं, जितने भी होटल्स की बात करो। और होम स्टे, वहाँ पे होम स्टे का भी बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है। तो मैं ये कहूँगी कि उनका बहुत रोल रहता है। जैसे ये इवेंट है इसमें गुलडंडा में जो 29 और 30 दिसंबर को एक खूबसूरत जो है वो एडवेंचर एक्टिविटी के साथ साथ कल्चरल पूरा एक बज रहेगी। और 31 तारीख को जो कि बहुत इंपॉर्टेंट डे रहेगा, क्योंकि गाथा लेक के पास ही बस स्टैंड पे एक मेगा कल्चरल इवेंट रहेगी, जिसमें कि काका जो है, Punjabi सिंगर जो है, वो जबरदस्त तरीके से परफॉर्म करेगा। और कोशिश ये की जा रही है कि भदरवा की ब्यूटी को वो ज्यादा फोकस करे। और उसके साथ साथ जो हमारे लोकल सेलिब्रिटी परफॉर्मर्स हैं वो इन्हीं 5 दिनों में, पूरे 5 दिन जो है हमारे लोकल सिंगर्स जो हैं या लोकल डांसर्स जो हैं वो हमारे जो लोकल, जो रिच कल्चर है हमारा, उसको शोकेस करेंगे। और हमारा यूथ जो कि आज इतना टैलेंटेड है उसको भी एक इंस्पिरेशन भी मिलेगी और उसके साथ साथ उसको एक तरीका नजर आएगा कि किस तरीके से ऊंचाइयों को छूना है इस दौरान। और उसके साथ जब ये इवेंट्स सारी हैं तो we have definitely tried to ensure, क्योंकि देखिए इसमें district administration Doda, directorate of tourism Jammu, Bhaderwah development authority, Jammu and Kashmir academy of art, culture and languages, ये सब हाँ मिले हुए हैं हम लोग। और इतना खूबसूरत नज़ारा 5 दिन का जो दे पाना टूरिस्ट के लिए या लोकल्स के लिए भी, और या हम जितने जम्मू रीजन या कश्मीर के लोग जाते ही हैं भदरवा में, वो एक अपने आप में चैलेंज रहता है, क्योंकि वहाँ पे ठंड बहुत ज़्यादा है। किस तरीके से लोग कंफर्टेबली वहाँ पे एक अच्छा एक्सपीरियंस लेके जाएं, वो हमारी प्राथमिकता है। तो उसमें जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं वो सारे हमारे साथ कोऑर्डिनेशन में, क्लोज कोऑर्डिनेशन में हैं और कोशिश यही की जाएगी कि किसी को किसी तरीके की भी दिक्कत ना आए, क्योंकि डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो प्रॉपरली इंश्योर करेगी कि वहाँ पे जो भी लॉजिस्टिक्स या जिस तरीके की भी रिक्वायरमेंट्स रहेंगी और सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से भी पूरा गवर्नमेंट जो है वो इसमें इन्वॉल्व रहेगी। तो एक इन अ वे मैं ये कहूँगी एक ब्यूटीफुल इवेंट होने जा रहा है 5 दिन का, जिसमें कि हमारा जो भद्रवाह जो डिजर्व करता है, ऑलरेडी आज टूरिस्ट की बात करें तो जो पहले 2022 में 64,000 था और आज 5 लाख तक पहुंच रहा है, ये हमारे सबके जो कोलैबोरेटिव एफर्ट्स हैं और जो स्टेक होल्डर्स जो वहाँ पे टूरिस्ट को एक्सपीरियंस दे रहे हैं, क्योंकि पिछले दिनों फैम टूर हुआ है, हमने महाराष्ट्र टूर ऑपरेटर्स एसोसिएशन और उसके साथ साथ domestic tour operators of India, इनके फैम टूर्स करवाए हैं। तो करीब 36 ग्रुप इंडिविजुअल्स ऐसे जो कि अपने आप में एक बिजनेस चलाते हैं ट्रैवल ट्रेड का, वो यहाँ पे एक वंडरफुल एक्सपीरियंस लेके गए। उसी तरह अस्कनी भद्रकाशी उत्सव जब हमने किया, उस टाइम पे मुंबई के ग्रुप्स आए जिनको कि हम OTM मुंबई में जाके इनवाइट करके आए थे, और उसके साथ ऑस्ट्रेलियन ग्रुप्स आए। तो आज रुझान जो है वो सबका, जैसे पत्नीटॉप आता है तो एक प्रायोरिटी है कि भद्रवाह जाना ही जाना है। तो इन अ वे तो आज ऐसा लगता है कि अगर भद्रवाह नहीं देखा तो कुछ नहीं देखा।
बिल्कुल। मैम, आपसे जानना चाहूंगा कि इस तरीके की और भी कई ज़्यादा प्राचीन जगहें हैं, जैसे पटनीटॉप के अलावा आपने बहुत सारी चीज़ें देखी होगी कि हमारे मैप, टूरिज्म के मैप पे भी बहुत सारी जगहें जो है आ चुकी हैं, और कुछ जगहें ऐसी भी हैं जहां अगर मैं अपनी खुद की बात करूं तो मैं भलेसा का रहने वाला हूं, तो भलेसा में बाल पदरी आपने देखा भी होगा उसको कि बाल पदरी जो है अभी तक एक्सप्लोर नहीं हो पा रहा है। और भलेसा के कहारा वाले इलाके से ही अगर मैं बात करूं तो बहुत सी जगहें ऐसी हैं जो अभी तक एक्सप्लोर नहीं हो पा रही। क्या आने वाले दिनों में ये सब जगहें भी एक्सप्लोर हो पाएंगी और ये भी टूरिज्म के मैप पे देखने को मिलेंगी?
देखो, आपके माध्यम से मैं कुछ बताना चाहूंगी, क्योंकि थोड़ा थोड़ा जैसे जैसे हम चीजों में घुसते हैं तो हमें नॉलेज भी होना शुरू हो जाती है। जैसे भलेसा है, उसके साथ भुंजवा, देवी गोल, और देखिए दो डिस्ट्रिक्ट्स का एक अमेलगमेशन है, है ना, तो किश्तवाड़ और डोडा। तो किश्तवाड़ भी अपने आप में बहुत खूबसूरत है। अब हमारी कोशिश ये रहती है कि अगर हम किश्तवाड़ में कुछ कर रहे हैं तो डोडा की फुल पार्टिसिपेशन रहे, डोडा में कर रहे हैं तो किश्तवाड़ की फुल पार्टिसिपेशन रहे। और देवी गोल को पिछले दिनों वहां पे कुछ डेवलपमेंट्स की जरूरत थी, कितना खूबसूरत स्पॉट है वो, तो वहां की डेवलपमेंट करवाई, देवी गोल में इवेंट भी हुआ। तो ऐसा है कि इतना ज्यादा पोटेंशियल है, इतना ज्यादा पोटेंशियल है किश्तवाड़ और डोडा में, उसी तरह रजौरी पुंछ में भी है। मैं नहीं कहूंगी कि किसी भी, हर एक डिस्ट्रिक्ट में बहुत ज्यादा पोटेंशियल है और हर एक डिस्ट्रिक्ट में पोटेंशियल इतना ज्यादा है कि अभी जो हम कोशिशें कर रहे हैं वो आपको इतनी सी लगेगी, क्योंकि उसमें आप जब लोकल है या कोई भी लोकल है तो उसको लगता है अरे ये भी है प्रमोट करने के लिए, वो भी है, त्रिसंध्या है, कितना खूबसूरत वो वाटरफॉल जो दिन में तीन बार, तो हम उस पे भी फोकस रखे हुए हैं। पर एक चीज होती है, जब भी कोई टूरिस्ट डेस्टिनेशन को प्रमोट करना है, उसकी इस तरीके की शोकेसिंग होनी चाहिए और इस तरीके, इस लेवल पे उसकी शोकेसिंग शुरू हो जानी चाहिए जब वहाँ पे खाना पीना, कनेक्टिविटी और रहना और ये और नेट कनेक्टिविटी, इन फैक्टर्स पे भी काम किया जाए। तो डायरेक्टरेट ऑफ टूरिज्म जम्मू जब भी कुछ एफर्ट करती है तो हम कोशिश करते हैं कि जितना लोकल वहाँ हमारे साथ जुड़े, चाहे वो होम स्टे खोले, रजिस्टर करवाए, उसके साथ साथ जो एडवेंचर वाला है वो हमारे साथ जुड़ जाए वहाँ का, ताकि जो भी टूरिस्ट आएगा उसको एक एक्सपीरियंस देना है। ऐसा है कि ये एक फुल एक इनकैप्सुलेटेड एक मैं कहूँगी एक एफर्ट होता है। और इसमें जब तक हम वो सारे मन के जो हैं वो माला में नहीं पिरोएंगे तो उस डेस्टिनेशन की फुल जो डेवलपमेंट है या उसकी शोकेसिंग वो नहीं दिखेगी।
वो कंप्लीट नहीं हो पाएगी।
तो आपको जो चीजें लग रही हैं कि मैडम वहां पे ये ये स्कोप्स हैं, चाहे वो एडवेंचर के पॉइंट ऑफ व्यू से करो, चाहे वो पिलग्रिमेज के पॉइंट ऑफ व्यू से करो, तो कोशिश हमारी यही है कि कोई भी डेस्टिनेशन पकड़ते हैं ना, उसके सारे एस्पेक्ट सामने आए, सारे पहलू नजर आए। तो इसीलिए अब जैसे भलेसा है, बालपदरी है, उसके साथ साथ जैसे देवी गोल है, कुछ भी इवेंट होगा तो कनेक्टिविटी लोगों की रहती है, तो वो चीजें अपने आप ऑटोमेटिकली सारी शोकेस होना शुरू हो जाती हैं। तो हमारे ये जो फेस्टिवल्स हैं इनका बेसिक मकसद ही यही है और इन फेस्टिवल्स में हमारी कोशिश यही रहती है कि जो Jammu Kashmir के बाहर के लोग जब आए, देखिए हम लोग ब्लेस्ड हैं, माता वैष्णो देवी जी की श्राइन पे माथा टेकने लोग आते हैं। अब हमारी कोशिश यही है कि हम उन उन टूरिस्ट को टैप करें कि जब वो घर से प्लान करते हैं तो जरूर वो कोशिश करें कि तीन दिन एक्स्ट्रा रखें जम्मू में घूमने के लिए। तो उसमें डिस्टेंस कितना है, रहने का क्या है, अगर पंचैरी की बात करें या डुडू की बात करें, है ना, बसंतगढ़ की बात करें, तो उसकी जो एक मैं कहूंगी उसको जो एक पर्टिकुलर सर्किट के रूप में पेश करना है, हम उस पर काम कर रहे हैं।
बसंतगढ़ की बात करें,
और उन्हीं सर्किट्स में ट्रैकिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से भी जगह जुड़ सकती है, चाहे वो राफ्टिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से भी जुड़ सकती है। जैसे डोडा में शिवनोद से लेके करारा तक वो राफ्टिंग का कितना खूबसूरत पॉइंट, वो नोटिफाई हो गया। तो ये नोटिफाई करना,
तो क्या आने वाले वक्त में वहाँ राफ्टिंग देखी देखी जाएगी?
हाँ हाँ बिल्कुल, वहाँ पे इस टाइम भी जो है वहाँ पे राफ्टिंग की रहती है, चलती है। मैं वही कह रही हूँ कि जब ये सारी चीजें आहिस्ता आहिस्ता जो चीजें डेवलप होती जा रही हैं वो जुड़ती जाएंगी उस टूरिस्ट डेस्टिनेशन के साथ, तो एक्टिविटी इंक्रीज हो जाएगी।
वो एक्सप्लोर भी, हाँ बिल्कुल।
तो जब टूरिस्ट को एक्टिविटी दिखेगी कि जब हम वहां जाएंगे तो ये एक्टिविटी करेंगे, तभी हमारी टूरिस्ट डेस्टिनेशन सक्सेसफुली जो है टूरिस्ट को टैप कर पाएगी। तो हमारा कोशिश, जो हमारी कोशिश है वो इन्हीं चीजों पे है कि जहां जहां जिस चीज का स्कोप है वहां पे, चाहे वो टेंटेड कॉलोनी की बात करें, चाहे वो आप कैंपिंग की बात करें, तो ये छोटे छोटे एस्पेक्ट्स जो है इन पे काम किया जा रहा है और बहुत जल्दी एक बड़ा अच्छा रिजल्ट हर एक डिस्ट्रिक्ट में देखने को मिलेगा। बट बट मेरी एक रिक्वेस्ट है सबसे कि जैसे भद्रवाह के स्टेक होल्डर्स इतने एक्टिव हैं और वो हम सबके साथ जुड़े हुए हैं और वो खुद भी आपस में जुड़े हुए हैं, सब लोग जुड़ के काम करें। किसी भी डेस्टिनेशन को, किसी भी जगह को प्रमोट करना है, सब लोगों को पहले जो लोकल स्टेक होल्डर हैं उनको सामने आना पड़ेगा और हम लोग उनको जो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट है वो पूरा फैसिलिटेशन करेगा ताकि उस डेस्टिनेशन की खूबसूरती जो है वो उभरे और वो नेशनल और इंटरनेशनल टूरिज्म मैप पे आ जाए।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये थे हमारे साथ Joint Director Sunaina Mehta जी, जिन्होंने साफ तौर पे कहा कि एक वाइब्रेंट फेस्टिवल जो है भद्रवाह के अंदर कल यानी 27 तारीख से होने जा रहा है। आप सभी लोगों से इन्होंने पुरजोर गुजारिश की कि इस फेस्टिवल को कम से कम सक्सेसफुल बनाया जाए, ताकि आने वाले वक्त में सिर्फ नेशनल लेवल पर नहीं बल्कि इंटरनेशनल लेवल पे भी टूरिस्ट यहाँ पे आएँ और यहाँ की प्राचीन जगहें जितनी भी हैं उनको एक्सप्लोर किया जाए। आप जुड़ते रहिए Straight Line के साथ।